Hello dear student, you are once again most welcome to Math Wale Baba YouTube channel. आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ lecture 7 number system class 9 और ये सेकेंड लास्ट लेक्चर है। इसके बाद एक लास्ट लेक्चर रहेगा और उसके बाद नंबर सिस्टम कंप्लीट हो जाएगा। आप मेरे लेक्चर को देखने के बाद, डेली जो लेक्चर है उसके बाद देखने के बाद कोई भी बुक सॉल्व करो जरूर बनेगा। तो चलिए जानते हैं आज हम इस लेक्चर में क्या सीखने वाले हैं, what to learn. पहला सीखेंगे finding square root of positive terminating rational number in decimal form. अगर कोई भी रैशनल नंबर पॉइंट में है, डेसिमल में है और उसके अंदर रूट लगा हुआ है, मतलब उसके ऊपर रूट लगा हुआ है, उसको कैसे करेंगे ये जानेंगे। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि RATIONALISATION क्या होता है, ओके, और बहुत सारे एग्जाम्पल भी लेंगे उसको सॉल्व करने के लिए। बस आप वीडियो देखो, अंत तक देखो, आपको लिखने की भी कोई जरूरत नहीं है, okay. Solving difficult and most important question of rationalisation. मैं इतना बोल रहा हूँ कि RATIONALISATION से सबसे डिफिकल्ट प्रॉब्लम करवाऊंगा और आपको अगर नहीं समझ आए तो आप डिसलाइक वीडियो को जरूर कर देना प्लीज, ओके। उसके बाद जब सबसे अच्छी बात है कि आपको क्लास नोट मिल रहा है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल, आपको लिंक मिलेगा, उस पर क्लिक करके आप क्लास नोट डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको टाइम है तो आप उसे कॉपी में लिख लो, वरना उसी से अपना पढ़ाई पूरा कर सकते हो अगर आपको टाइम नहीं मिल पा रहा है तो। That is best for you. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला पहला है finding square root of positive terminating rational number in decimal form, okay. तो इसको मैं समझाने के लिए क्वेश्चन लिया हूं और स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, ध्यान से सुने। करा find the value of under root 9.3 geometrically. आप कैलकुलेटर का यूज नहीं कर सकते, आपको ज्योमेट्रिकली नाप के बताना होगा, मेजर करके बताना होगा कि क्या होगा इसका वैल्यू। तो देखो हम लोग कैसे बनाएंगे, let's see. पहला लिखेंगे स्टेप वन में, on a line X Y draw a line segment A B that is equal to 9.3। अगर आपको एक लाइन एक्स वाई लेना है और एक लाइन सेगमेंट ए बी को ड्रॉ करना है जो कि 9.3 यूनिट हो, यहाँ पे यूनिट कर लेना, ओके। तो मैं एक लाइन एक्स वाई ले लिया, ले लिया। अब ए बी देखो स्केल लिया। अब देखो हमको कितना ड्रॉ करना है, A B equal to 9.3। तो यहाँ से यहाँ तक 9.3 कुछ यहाँ पे आएगा, ओके। तो यहाँ मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, देख लो, कर दिया, मार्क कर दिया, यहाँ पे जीरो और यहाँ से स्टार्ट किया ए और यहाँ पे 9.3, ऐसा कर लेंगे आप। उसके बाद क्या करेंगे, यहाँ लिख देंगे ए टू बी, क्या हो गया, यहाँ लिख देंगे 9.3। मैं ऐसा बताऊंगा कि बोर्ड में एक मार्क्स भी नहीं कटेगा, अगर कटेगा तो आप क्लेम कर सकते हो, ओके। चलिए ध्यान दो। दूसरा है extended A B to C such that B C equal to one unit. कर रहा है ये जो मेरा ए बी है, ए से बी कितना है 9.3, ओके, उसको सी तक ले जाओ और बी से सी वन यूनिट होना चाहिए, तो बी मेरा यहाँ है, तो यहाँ से हम वन यूनिट नापेंगे यहाँ पे और यहाँ लिख देंगे B C equal to one unit. कर दिया, वेरी नाइस। तो ये दो स्टेप हुआ, समझ आ रहा है? समझ रहा है तो देखते चलो और लाइक भी करते चलो। ध्यान दो। Take a mid point of A C as O and draw a semi circle with O A as radius. देखो ये जो स्टेप है तीसरा स्टेप, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं। वो कहते हैं कि मिड पॉइंट कैसे ले, मिड पॉइंट मतलब होता है आधा, आधा कैसे करे, तो स्केल से कोई बच्चा करता है, कोई रूलर का यूज करके करता है, लेकिन उसमें बहुत दिक्कत होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, ए ये है और सी ये है, ओके, इसका हमको हाफ निकालना है, तो हम लोग कंपास का यूज करेंगे। पहले कंपास को यहाँ रखेंगे और ए से एक अर्क बनाएंगे। देखो कैसे, यहाँ से एक अर्क यहाँ बनाया ए से, दूसरा अर्क मैंने सी से कंपास सी पर रखा और यहाँ से एक अर्क बनाया, ठीक। तो ये दोनों कट के यहाँ मिलता है। तो क्या करना है, एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर देना है, dot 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 dot, okay. तो ये जहां पे मिलेगा वही आपका मिड पॉइंट हो जाएगा। किसका मिड पॉइंट हो जाएगा, ए और सी का मिड पॉइंट यही हो जाएगा। तो देख लो, इसको ओ बोल देंगे, क्या बोल देंगे, ओ। देखो यहाँ है ना, take a mid point of A C as O and draw a semi circle with O as radius. बस एक बात ध्यान देना बच्चों कि जब आप ये करोगे, अर्क छोटा सा बनाओगे ए पे रख के सी पे रख के, जो कटेगा उसको मतलब पेंसिल से बनाना और लाइन डॉट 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 करके मिलाना, ताकि क्योंकि इसका कोई यूज नहीं है, बस हमको एक मिड पॉइंट चाहिए था और ये मिड पॉइंट लाने का एक तरीका है, ठीक। तो अब देखो क्या करेंगे, एक सेमी सर्कल बनाना है, तो देखो बना लिए, सेमी सर्कल बनाना है, कैसे बनाएंगे पता है ना, यहाँ पे आप कंपास रखोगे और यहाँ पे आप उसका टिप पेंसिल के साथ जो है उसको रखोगे, फिर यहाँ से ड्रॉ कर लोगे और करोगे तो ये सी पे जाके ऐसे मिल जाएगा, मिल गया। अब क्या करना है, यहाँ तक समझे, आगे का स्टेप देखते हैं। आगे का स्टेप है draw B D perpendicular to D C, okay, meet the circle at D. करा एक बी डी ड्रॉ करना है, क्या ड्रॉ करना है आपको, B D, B D draw करना है, लेकिन सवाल है कि डी सी के परपेंडिकुलर होना चाहिए। तो यहाँ देखो, यहाँ पे, हाँ यहाँ देखो बी है, बी है, तो करेंगे क्या कि हम लोग बी से डी ऊपर, ऊपर की ओर परपेंडिकुलर, क्योंकि बी सी, डी सी ये है, डी सी क्या है ये, सॉरी डी, यहाँ पे आप क्या कर लो, यहाँ पे एक चेंज मैं कर रहा हूँ, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, यहाँ बी बी सी कर लो, ठीक है ना, जो कि बी सी के परपेंडिकुलर हो, ओके, ध्यान दो। तो बी डी ड्रॉ करना है जो कि बी सी के परपेंडिकुलर, तो मैं ड्रॉ कर रहा हूँ बी डी ऐसे, ओके, BD जो कि परपेंडिकुलर क्या चीज है, BC के, कर दिया, वेरी नाइस। अब देखो ये जो BD आपका आएगा वो आपका जो रूट अंडर रूट 9.3 के इक्वल आएगा। तो देखो then the length of BD that is equal to nine root nine point three, मतलब जो ये लेंथ निकला आपको वही आपका वैल्यू है अंडर रूट 9.3 का। तो आप एक काम कर सकते हो, स्केल से मेजर कर लो तो आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन मेरा कहना क्या है कि इसको हमको नंबर लाइन पे ड्रॉ करना है, इसलिए आपको नंबर लाइन पे ड्रॉ करने का क्या तरीका है, देखो now draw an arc with BD as radius meeting the line X Y at E. कह रहा है कि देखो हमको नंबर लाइन पे चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे कि BD को रेडियस मान लेंगे, ठीक, और कंपास बी पे रखेंगे, कंपास बी पे रखेंगे और पेंसिल डी पे रखेंगे, और यहाँ से एक अर्क ड्रॉ कर लेंगे, अर्क ड्रॉ कर लेंगे जो कि ई पे मिलेगा, यहाँ पे कुछ मिलेगा। ओके, ड्रॉ कर लोगे, ये यहाँ पे क्या हो जाएगा ई, तो आप इसे कर लोगे, इरेज कर दे रहा हूं मैं ऐसे, हाँ बिल्कुल ऐसे ही करना, ठीक। अब देखो यहाँ पे जो मिलेगा ई, वो बी से लेके ई तक जो है वही आपका आंसर है। बी से ई तक नाप लो, स्केल रख के, रूलर रख के, वही आपका अंडर रूट 9.3 का वैल्यू होगा। तो हम लोग स्केल लाते हैं, ओके, ध्यान दो। अब बी से ई तक नापो, कितना है यहाँ देखोगे 3.1 तो नहीं है, 3.1 से कम है, मतलब 3.05 के लगभग है। ओके, तो चलिए लिख देंगे, देखो यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक थोड़ा बना देंगे पेंसिल से डॉट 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 करके, और लिख देंगे under root nine point three equal to three point zero five. उम्मीद करता हूँ समझ आया हो। एक एक स्टेप लिखा, छोटा छोटा स्टेप है, बस छह स्टेप लिखना है, छोटा छोटा स्टेप है। और फुल इसका मैं गारंटी लेता हूँ कि आपको फुल मार्क्स आएंगे, इसका मैं गारंटी देता हूँ। ओके, ध्यान दो। तो ऐसा कर लोगे, बिल्कुल सेम टू सेम बनाना, थोड़ा सा भी इससे अलग नहीं। मैं सब अच्छा से बताया। मिड पॉइंट लेने का भी सिंपल तरीका, कंपास यूज करके तुरंत तुरंत अर्क ड्रॉ करके मिला देना, बस हो गया। बस एक कंपास होना चाहिए साथ में। तो चलिए आगे चलते हैं। अब देखो हम लोग डिस्कस करेंगे RATIONALISATION क्या होता है, है ना। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं RATIONALISATION होता क्या है और हम लोग इसको करते क्यों। देखो, we do rationalization in order to convert an irrational denominator of a real number into rational denominator. अगर कोई भी रियल नंबर है तो जाहिर सी बात है कि उसमें क्या होगा, उसमें दो चीज होगा, आपका रैशनल भी नंबर हो सकता है, इरेशनल भी हो सकता है। तो जो इरेशनल डेनोमिनेटर होगा तो वो बहुत दिक्कत हो जाता है, इरेशनल डेनोमिनेटर नहीं होना चाहिए। अब आपको क्वेश्चन मन में आएगा, आपको क्वेश्चन उठेगा क्यों नहीं होना चाहिए इरेशनल डेनोमिनेटर, इरेशनल डेनोमिनेटर होगा क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम है, इरेशनल डेनोमिनेटर होगा तो आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ नहीं आ पाएगा और सॉल्व नहीं हो पाएगा। इसलिए it makes problem easy to understand and solve. Rationalization करने से प्रॉब्लम इजी हो जाता है, कोई भी प्रॉब्लम, और आसानी से हम लोग समझ सकते हैं। तो चलिए क्वेश्चन लेते हैं, अच्छे से समझाऊंगा, don't worry, बस वीडियो कंटिन्यू रखो आप। पहला क्वेश्चन है रेशनलाइज करना है, six minus four root two, six plus four root two. देखो रेशनलाइज करने का क्या तरीका है, नीचे देखेंगे तो नीचे इरेशनल नंबर है, ओके, तो हमको इसको रेशनलाइज करना पड़ेगा, इरेशनल है तो करना पड़ेगा। तो हम लोग कैसे करते हैं, तो हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर नीचे एक ही चीज को। क्या चीज मल्टीप्लाई करते हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, जो नीचे लिखा हुआ है उसका साइन चेंज करके मल्टीप्लाई करो। Six plus four root two है तो ऊपर हम लोग six minus four root two से मल्टीप्लाई करेंगे, नीचे भी six minus four root two से मल्टीप्लाई करेंगे। और जिस चीज से हम मल्टीप्लाई करते हैं उसको हम रेशनलाइजिंग फैक्टर बोलते हैं। एक क्वेश्चन मिल जाएगा रेशनलाइजिंग फैक्टर से, ओके, ध्यान दो। To rationalize multiply numerator and denominator by six minus four root two, sign change करके माइनस कर देना, ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देना है। देखो मैं किया, x equal to six minus four root two है, six plus four root two है, ऊपर नीचे six minus four root two से मल्टीप्लाई किया। देखो ये six minus four root two, ये भी six minus four root two, तो ये six minus four root two का स्क्वायर हो गया। ये देखो six plus four root two और ये six minus four root two, मतलब ए प्लस बी समझ लो, इसको ए प्लस बी समझ लो, एक को ए माइनस बी समझ लो, ये ए प्लस बी हुआ और ये माइनस बी हुआ। तो क्या फॉर्मूला था, A square minus B square. तो पता है सिक्स का स्क्वायर करोगे क्या होगा, थर्टी सिक्स होगा ना। उसी तरह फोर रूट टू का स्क्वायर करो तो देखो फोर रूट टू का स्क्वायर कैसे करना है, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और रूट टू का स्क्वायर करोगे टू आएगा, तो सिक्सटीन टू जा थर्टी टू आ गया, ओके, ध्यान दो। तो ये आपका हो गया thirty six minus thirty two नीचे आ गया, तो ये हो गया फोर। अब ऊपर देखो कि स्क्वायर है तो स्क्वायर करने आता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए स्क्वायर, तो six square thirty six, B square, तो फोर रूट टू है यहाँ पे, फोर रूट टू का स्क्वायर क्या होगा, sixteen into two thirty two, minus होता है टू ए बी, तो टू तो है ही और ए सिक्स है और बी फोर है, तो सिक्स फोर दा ट्वेंटी फोर और टू है मेरा, है ना, twenty four into two forty eight और रूट टू है तो रूट टू। समझ रहा है, अच्छा समझ आ रहा है? नहीं यार वीडियो पॉज करके अच्छे से खुद से कर लो, ओके। आगे देखते हैं, आगे क्या है, आगे है आपका कि 68 माइनस फोर्टी एट रूट टू, देखो इसको ऐड कर दो, 36 प्लस 32 68 हो जाएगा, minus forty eight root two by four. अब जो सिंपल बात है कि नीचे फोर है और ऊपर देखो फोर कॉमन ले सकते हो, ध्यान दो 68 फोर के टेबल में आता है, 48 भी आता है, नीचे फोर है तो कैंसिल कर देते हैं ऊपर नीचे फोर को, कॉमन लेंगे, यहाँ से फोर कॉमन ले लोगे क्या बचेगा, यहाँ पे आपको 17 बच जाएगा ऊपर में और ये आ जाएगा माइनस ट्वेल्व, ओके। और यहाँ पे फोर कॉमन हो गया इसलिए मैं यहाँ पे फोर डायरेक्ट कैंसिल कर चुका हूँ, क्योंकि बाहर अगर करोगे कॉमन फोर आ जाएगा, ठीक ना, इसको जब करोगे तो कॉमन फोर निकल के आएगा और आपका आंसर कुछ ऐसा होगा, ये ये आंसर हो जाएगा, ओके, समझ आ रहा है बात। तो चलिए जानते हैं आगे क्या करना है। तो यही आपका आंसर हो गया रेशनलाइज करने के बाद seventeen minus twelve root two. अगर मान लो क्वेश्चन में दिया रहता कि if x equal to a plus root two b find a b, अगर अलग से ये क्वेश्चन डाल दिया जाए तो कैसे बनाएंगे। करा जो मेरा x का वैल्यू है a plus root two b के इक्वल है, तो x मेरा ये है, है ना। तो पहला कुछ भी दे, ऐसा भी अगर क्वेश्चन हो ना, पहले रेशनलाइज ही करना, याद रखना। जब भी क्वेश्चन में इरेशनल नंबर आ जाए नीचे में, तो पहला काम आपका बनता है कि आप रेशनलाइज कर लो। किया तो मेरा ये आया, ओके। अब ये जो है a plus root two b के इक्वल है, तो हम लोग कंपेयर करेंगे, लिखेंगे क्लियरली seventeen minus root two इंटू ट्वेल्व। एक काम किया मैं कि रूट टू को पहले लिख दिया और ट्वेल्व को बाद में लिख दिया, इसलिए root two into minus root two into twelve लिखा हूँ, कंफ्यूज ना करें आप लोग, ध्यान दो। अब ये किसके इक्वल दिया है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में दिया a plus root two b के इक्वल है, देख सकते हो यहाँ पे दिया हुआ है, तो हम लोग इक्वल कर लेंगे। अब ध्यान दो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ए है, ओके, यहाँ पे आपका ए है, और इधर क्या है, इधर सेवनटीन है, तो क्या सीखे, ए इक्वल टू सेवनटीन। उसी तरह अगर हम देखें, उसी तरह देखें तो यहाँ पे बी है, है ना, और यहाँ पे क्या है ट्वेल्व, लेकिन ट्वेल्व नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ प्लस है और यहाँ क्या है माइनस, तो हम लोग क्या लेंगे माइनस ट्वेल्व। तो आ गया a equal to seventeen and b equal to twelve. ये एडिशनल क्वेश्चन आएगा, एक बुक में मिलेगा आपको, जरूर मिलेगा। तो मैं एक साथ ही दोनों क्वेश्चन करवा दिया क्योंकि मैं ये जानना चाह रहा था कि समझने वाली बात है कि यहाँ पे भी RATIONALISATION यूज किया हुआ है दोनों जगह, तो इसी क्वेश्चन को मैं रैशनलाइज करके ऐसा बना दिया। ओके, समझ आया हो तो आप नोट डाउन करना, बाद में करना, अभी समझो सिर्फ, ध्यान दो। दूसरा क्वेश्चन Most important question है और इसे मैं आसानी से समझाऊंगा, बुक से भी काफी अच्छा, बुक में अगर मिल भी जाए तो ऐसा क्वेश्चन सेम टू सेम मिलने के बाद भी मैं बुक से अच्छा समझा रहा हूँ, ध्यान दो। देखो, if x equal to three minus two root two है by x three plus two root two and y equal to three plus two root two three minus two root two, अगर find the value of x square plus y square plus x y. देखने में बहुत हार्ड लग रहा है लेकिन है बहुत ईजी। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन मिले ना, ऊपर माइनस हो नीचे प्लस हो और नीचे रेशनल हो ऊपर भी रेशनल हो, तो पहले नीचे का रेशनल हटाना रहता है। और हटाने का तरीका मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि अगर यहाँ प्लस लिखा है तो ऊपर नीचे माइनस करके मल्टीप्लाई करेंगे थ्री माइनस टू रूट टू से। तो देखो लिखेंगे first we have to rationalise x and y in order to make its value simple. देखो स्टेटमेंट लिखना बहुत जरूरी है, अगर स्टेटमेंट नहीं लिखते हो डायरेक्ट सॉल्व करके एग्जाम में आते हो तो CBSE आपको पूरा मार्क्स नहीं देने वाला, ध्यान दो। तो क्या करेंगे, x equal to three minus two root two by three plus two root two है, ओके, ध्यान दो। तो करेंगे क्या, मल्टीप्लाई, ऊपर नीचे कर दिया थ्री माइनस टू रूट से मल्टीप्लाई। अब ध्यान दो कि थ्री और थ्री नाइन हो जाएगा, मतलब थ्री थ्री का स्क्वायर नाइन होता है क्योंकि a plus b a minus b है तो a square minus b square, तो थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा नाइन। अब टू रूट टू का स्क्वायर करोगे तो टू का स्क्वायर फोर होता है, रूट टू का स्क्वायर टू होता है, तो क्या आ जाएगा आपका एट आ जाएगा, आपका एट आ जाएगा। कर लोगे, वेरी इजी। ओके, अब ध्यान दो समझने वाली बात क्या है कि नाइन माइनस एट तो वन हो जाता है, तो नीचे लिखने का कोई वैल्यू नहीं कि नीचे वन आ गया मतलब कुछ नहीं है, समझ लो। ऊपर देखो three minus two root two का होल स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर करो नाइन, टू रूट टू का स्क्वायर करो एट, पता है नहीं माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a plus a square plus b square minus two b, तो नाइन हो गया plus eight, two root two का square eight minus two a b, तो थ्री टू जा सिक्स, थ्री टू जा क्या होता है सिक्स, ओके ध्यान दो। और यहाँ पे सिक्स तो हो गया लेकिन टू ए बी होता है तो सिक्स टू जा यहाँ ट्वेल्व करना होगा, तो यहाँ मैं ट्वेल्व कर दे रहा हूँ, don't worry मैं ठीक कर रहा हूँ।
तो यहाँ पे ट्वेल्व रूट टू हो गया। ओके, समझ आ रहा है बात, क्योंकि थ्री टू जा सिक्स टू जा ट्वेल्व हो जाएगा और रूट टू का रूट टू। तो आगे देखोगे तो नाइन एट सेवनटीन हो गया, seventeen minus twelve root two. ये एक्स को हम लोग रैशनलाइज किए तो कुछ ऐसा आया। अब हमारा काम है वाई को रैशनलाइज करना। तो देखो वाई को रैशनलाइज कैसे करेंगे, समझो बात को। तो वाई को RATIONALISATION करना है जैसे एक्स को किए थे, y equal to three plus two root two, three minus two root two, ऊपर नीचे, नीचे माइनस है तो ऊपर प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे, बार बार याद रखना साइन चेंज करते हैं। तो ऊपर प्लस से किए तो थ्री प्लस टू रूट टू का होल स्क्वायर हो गया, है ना। और यहाँ पे ए माइनस बी है और ए प्लस बी, तब भी a square minus b square ही होता है। तो हम लोग सेम टू सेम काम करेंगे, थ्री का स्क्वायर नाइन होगा और टू रूट टू का स्क्वायर एट होगा, नाइन में एट गया फिर वन हो गया, और ऊपर जो है उसका स्क्वायर कर लोगे तो थ्री का स्क्वायर नाइन होगा, टू रूट टू का स्क्वायर एट हो गया, प्लस टू ए बी होता है जब प्लस हो तो प्लस करेंगे, प्लस टू ए बी तो थ्री टू जा सिक्स टू जा ट्वेल्व, ओके ट्वेल्व रूट टू, देखो अच्छे से ध्यान दो, तो nine eight seventeen plus twelve root two आ गया। अब तो सिंपल है, एक्स वाई का वैल्यू निकल गया तो पुट करना है बस। देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन हो तो रैशनलाइज कर लेना, जो भी दिया हुआ रैशनलाइज कर देना, और x square plus y square जो भी इक्वेशन दिया उसमें पुट कर देना। अब तो कर सकते हो, देखो इक्वेशन क्या है, x square plus y square plus x y, तो एक्स का वैल्यू आ गया मेरा seventeen minus twelve root two, okay यहाँ आप देख लो का whole square plus seventeen plus twelve root two का होल स्क्वायर, ओके ध्यान दो, और प्लस एक्स वाई है तो एक बार एक्स को लिखने का seventeen minus twelve root two और वाई को लिखने का seventeen plus twelve root two. अब जो समझने वाली बात है कि देखो ए माइनस बी का whole square, a plus b का होल स्क्वायर, जब भी ऐसा रहे ना तो इसका जो आएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square plus two a b, है ना, sorry minus two b, minus में माइनस टू ए बी, और प्लस में क्या होता है प्लस टू ए बी। तो सिंपल सी बात है, दोनों को ऐड करोगे तो minus two a b plus two a b cancel हो जाएगा, तो वो सब करना करना जरूरी नहीं है हम लोग के लिए। तो सिंपल समझो कि plus two a b minus two a b नहीं होगा, सिर्फ a square plus b square होगा। चलिए करते हैं, ध्यान दो, सेवनटीन का स्क्वायर करोगे टू हंड्रेड एटी नाइन हो जाएगा, ट्वेल्व रूट टू का स्क्वायर करोगे टू हंड्रेड एटी एट हो जाएगा, और यहाँ पे एक बार मैं करके दिखा दे रहा हूँ कि ऐसा वास्तव में होता है, अगला बार से अगली बार से आप ऐसा मत करना, माइनस टू ए बी लिखने की जरूरत नहीं है, जब एक माइनस में दिया हो एक प्लस में दिया हो कैंसिल ही हो जाता है, ठीक। तो यहाँ पे करोगे तो two a minus two a b होगा, तो two into a, a seventeen और बी ट्वेल्व, तो जब मल्टीप्लाई करोगे two into seventeen into twelve तो आपका फोर हंड्रेड एट रूट टू आ जाएगा, ओके ध्यान दो। उसी तरह plus seventeen plus twelve root two है, उसका होल स्क्वायर करोगे सेवेंटी का टू हंड्रेड एटी नाइन, ट्वेल्व का और ट्वेल्व रूट टू का टू हंड्रेड एटी एट हो जाएगा, ओके ध्यान दो। प्लस टू ए बी है तो उसको करोगे मल्टीप्लाई तो आपका क्या हो जाएगा फोर हंड्रेड एट आ जाएगा। अगर आपको प्रॉब्लम है तो मैं मल्टीप्लाई करके अभी दिखा दे रहा हूँ आपको, ध्यान दो।
यहाँ देख सकते हो मैं कैलकुलेटर लाया हूँ, यहाँ पे two into seventeen into twelve किया तो फोर हंड्रेड एट आ गया। ओके, समझ आ रही बात को? और यही मैं लिखा फोर हंड्रेड एट, रूट टू का रूट टू ही हो जाएगा। ये समझने के लिए ऐसा होगा, आपको कॉपी की जरूरत अभी नहीं है, मैं सब बता रहा हूँ, ध्यान दो। कर दोगे फोर हंड्रेड एट रूट टू आ गया। फिर देखो यह प्लस ए माइनस बी है और यहाँ पे ए प्लस बी है, तो A square minus B square, seventeen का स्क्वायर टू हंड्रेड एटी नाइन और ट्वेल्व रूट टू का स्क्वायर करोगे, ट्वेल्व का स्क्वायर वन हंड्रेड फोर्टी फोर हो जाता है और रूट टू का स्क्वायर करोगे टू, तो one hundred forty four into two करोगे टू हंड्रेड एटी एट आ जाएगा। ओके, ध्यान दो, समझो, मैथ समझने की चीज़ होती है। मैं सिंपल नोट्स दे दूं और आप लिख लो तो उससे कोई फायदा नहीं है, इसलिए मैं समझा रहा हूँ आपको, ध्यान दो। तो यहाँ पे देखे क्या, अब जो कैंसिल होने वाला चीज़ है मैं उसे कैंसिल कर रहा हूँ, minus four hundred eight root two और यहाँ पे plus four hundred eight root two, ये दोनों कैंसिल हो गया। मैं पहले ही बता दिया था ऐसा होगा, मैं करके भी दिखाया, अगला बार से मैं डायरेक्ट करूँगा। ओके, अब ध्यान दो, यहाँ पे टू हंड्रेड एटी नाइन है, यहाँ पे टू हंड्रेड एटी नाइन है और यहाँ पे भी एक बार टू हंड्रेड एटी नाइन है, तीनों बार टू हंड्रेड एटी नाइन है और प्लस में। तो हम लोग एक काम करते हैं, ऐड करने से अच्छा मल्टीप्लाई ही कर देते हैं तीन बार, तो बात एक ही है, आंसर वही आएगा। ये लॉजिक लगाना है, अपना अपना लॉजिक लगाना है। ओके, ध्यान दो। अब देखो यहाँ पे एक बार टू हंड्रेड एटी एट है और यहाँ पे एक बार टू हंड्रेड एटी एट है और यहाँ पे एक बार टू हंड्रेड एटी एट, लेकिन ये माइनस में है तो माइनस से माइनस से ये प्लस वाला कट गया, तो बच्चा सिर्फ एक बार टू हंड्रेड एटी एट, तो टू हंड्रेड एटी एट प्लस में हो जाएगा। ओके, कितना प्लस में हो जाएगा टू हंड्रेड एटी एट, तो इसको यहाँ पे मिटा के टू हंड्रेड एटी एट कर दो। ओके, कर दिया आपने, तो यहाँ पे टू हंड्रेड एटी एट मैं कर दिया हूँ, तो इसे इरेज कर दे रहा हूँ, बाकी सबको इनको। ओके, अब ध्यान देने वाली बात यह है कि यहाँ पे three into two hundred eighty nine करोगे तो एट हंड्रेड सिक्सटी सेवन आ जाएगा, प्लस टू हंड्रेड एटी एट करोगे तो आपका आंसर अलेवन हंड्रेड फिफ्टी फाइव आ जाएगा और यही आपका वैल्यू है किसका, x square plus y square plus x y का। उम्मीद करता हूँ समझ आया हो। तो चलिए आगे चलते हैं, थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आए डोंट वरी, मैं सब आपको करेक्ट फॉर्म में दूंगा, जो भी मिलेगा आपको हंड्रेड परसेंट वेरीफाइड मिलेगा। ओके, ध्यान दो। आगे क्वेश्चन है, if x equal to five minus root twenty one by two, तो हमको प्रूफ करना है कि x cube plus one by x cube minus five into x square plus one by x square plus x plus one by x equal to zero. देखो क्वेश्चन तो मैच नहीं करेगा मेरा, एक ही मुश्किल से एक दो क्वेश्चन मैच करेगा बुक से, लेकिन मैं जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ बुक पे वैसा ही क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएगा। ओके, और एक्चुअली में मैं R s Aggarwal का सॉल्यूशन आपको करवा रहा हूँ साइट से, एनसीईआरटी भी अवेलेबल है, तो आप उसे वॉच करो, बट पहले खुद से करो देन मेरा सॉल्यूशन वॉच करो। तो चलो इसको करते हैं, देखने में बहुत ही बल्कि क्वेश्चन है, हार्ड क्वेश्चन लग रहा है, लेकिन बनाओ, एक बार सिर्फ बनाओ मेरे साथ, देखना बहुत आसान लगेगा। तो देखो क्या लिखेंगे, x equal to five minus root twenty one by two है, तो पहले हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे देख रहे हैं कि x तो है ही, साथ में वन बाई एक्स भी है, मतलब let's first let's calculate the value of one by x, मतलब हमको वन बाई एक्स का वैल्यू निकालना होगा पहले, तभी जाके ये मेरा बनने वाला है, क्योंकि सब में वन बाई एक्स है।
ठीक। तो चलो देखो क्या करेंगे, वन बाई एक्स निकालेंगे तो two by five minus under root under root twenty one हो जाएगा। अब नीचे में इरेशनल आ गया तो उसको रैशनलाइज करना होगा। ओके, देखो नाम ही इसका रैशनलाइज, क्यों नाम पड़ा रैशनलाइज, इसी बात से पता चलता है क्योंकि ऊपर नीचे रैशनल लाने का हमको प्लान है। इरेशनल आए तो उसको रैशनल बनाने के लिए रैशनलाइज करते हैं, याद रखना। तो फाइव प्लस रूट टू से ऊपर मल्टीप्लाई किए, five plus root two twenty one से रूट ट्वेंटी वन है, टू बोल दिया, five plus root twenty one से ऊपर मल्टीप्लाई किए, जब किया मल्टीप्लाई तो two into five plus root twenty one आ गया, है ना। Five minus root twenty one, five plus root twenty one, a square minus b square वही चीज़ है, फाइव का square twenty five, root twenty one का स्क्वायर ट्वेंटी वन। ओके, ध्यान दो, तो two into five plus root twenty one है, तो two into five plus root twenty one, twenty five में से ट्वेंटी वन गया, फोर आ गया। समझ आ रही बात? देखो अब ऊपर नीचे कैंसिल करोगे, टू से वन टाइम से ऊपर लगेगा, है ना, और नीचे टू से टू टाइम्स में लगेगा, तो आपका नीचे टू आ गया। ओके, यहाँ पे मैं लिख दिया और ऊपर जो था वही लिख दो। तो ये जो वैल्यू आया आपका वन बाई एक्स का आया, लेकिन मुझे ये तो थोड़े निकालना था, मुझे क्वेश्चन में ये सॉल्व करना है, इसको प्रूफ करना है कि ये जीरो के इक्वल है, तो कैसे करें? तो ध्यान दो, वन बाय वन चलेंगे। हमको एक्स मालूम है, very nice, one plus x मालूम है, बहुत अच्छे, दोनों को ऐड तो कर ही सकता हूँ, तो चलो पहले दोनों को ऐड कर लेता हूँ। देखो therefore x plus one by x क्या हो जाएगा, five minus root twenty one by two, five plus root twenty one by two, two two common है, एक ही एलसीएम आएगा और वही चीज़ हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक माइनस में रूट ट्वेंटी वन है और एक प्लस में है, तो दोनों कैंसिल हो गया, फाइव फाइव टेन हो गया, यहाँ मैं टेन लिखा और नीचे टू है, तो टू से टेन फाइव टाइम्स में आ गया, तो मेरा ये क्या आ जाएगा, फाइव आंसर आ गया। किसका आंसर आ गया, x plus one by x का आंसर आ गया। ठीक, इसको मान लो ए इक्वेशन मान लो कुछ, ओके ध्यान दो। तो अब आगे चलते हैं, आगे क्या करना है, आगे हम लोग क्या करेंगे, एक फॉर्मूला आपको मालूम होगा, स्क्रीन पे एक फॉर्मूला दिख रहा होगा आपको कि x plus one by x का होल स्क्वायर करोगे तो x square plus one by x square okay plus two है, दिख रहा है ना, बिल्कुल वही आपका फॉर्मूला है कि x plus one by x का जब भी होल स्क्वायर करोगे तो x प्लस वन बाई मतलब x square plus one by x square हो जाएगा, प्लस टू होगा, ए भी नहीं होगा, याद रखना। उसी को हम लोग यूज करेंगे। हमको निकालना क्या है, x square plus one by x square, इसको मैं नीचे कर रहा हूँ फॉर्मूला, ध्यान दो, x square plus one by x square, okay, और ये निकालना है, लेकिन राइट साइड में देखोगे तो आपको x square plus one by x square plus two मिल रहा है, मिल रहा है, ओके। तो x square plus one by x square निकालने के लिए क्या करेंगे, माइ प्लस टू को लेफ्ट साइड लेके आ जाएंगे, ओके। तो क्या हो जाएगा, x प्लस, देख लो क्या हो जाएगा, ध्यान दो क्या हो जाएगा, x plus one by x का होल स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा, यही होगा फॉर्मूला। में जाके अच्छे से देखो, दिख ही रहा होगा ऊपर में आपको फॉर्मूला, देख लो यही आएगा आपको, अच्छे से समझो, नहीं समझ आए फिर भी कमेंट करो।
ध्यान दो कि अब x plus one by x का होल स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, तो मैं already x plus one by x तो निकाल चुका हूँ ना, वो क्या है फाइव, तो इसमें पुट करो फाइव, फाइव का होल स्क्वायर करोगे तो क्या आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, और ये minus two, twenty five minus two करोगे तो ट्वेंटी थ्री आ गया, है ना। तो ये भी निकल गया, क्या निकल गया, बहुत अच्छी बात है। देखो कितना कम मेहनत करना पड़ा। अगर फॉर्मूला याद है, नहीं भी याद है तो मैं स्क्रीन पे आपके लिए ला दिया, इसको बी मान लो, ओके। ध्यान दो, अब ध्यान दो कि निकालना है x plus one by x का क्यूब, तो इसके लिए भी मैं फॉर्मूला आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, ध्यान दो कि ऊपर में दिख रहा होगा फॉर्मूला और नीचे मैं समझा रहा हूँ, ठीक। ध्यान दो, हमको निकालना है x cube plus one by x का क्यूब, तो आपको पता होना चाहिए ए प्लस बी का होल क्यूब करते हैं तो ऊपर देखो फॉर्मूला में लिखा हुआ है a cube plus b cube, okay, plus three a b a plus b होता है, three a b whole a plus b होता है। ध्यान दो, समझने वाली बात क्या कि हमको ए क्यूब और बी क्यूब का काम है, सिर्फ ए क्यूब और बी क्यूब का काम है, थ्री ए बी और ए प्लस बी का कोई काम धाम है नहीं। तो थ्री ए बी होता है तो ऊपर देख सकते हो थ्री ए बी तो एक्स और वन बाई एक्स कैंसिल हो गया, मतलब कि three into a plus b है, है ना, three into a plus b है। तो हम लोग क्या करते हैं, three into a plus b को लेफ्ट साइड लेके चल जाते हैं, और जब आप लेफ्ट साइड लेके गए हो तो कुछ ऐसा बन जाएगा, ध्यान दो, ये आ जाएगा, ये ये बन रहा है, देख लो अच्छे से, स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा फॉर्मूला, देख लो यहाँ बन गया। अब क्या करना है, x plus one by x का वैल्यू पता है आपको क्या, फाइव, तो इसमें फाइव पुट कर दो, तो फाइव का क्यूब करोगे तो क्या आ जाएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव। समझ आ रहा है बात, ध्यान दो, थ्री है, यहाँ पे थ्री है और यहाँ x plus one by x है, और आपको पता है यहाँ पे x plus one by x का वैल्यू क्या है फाइव, तो three into one by five मतलब फिफ्टी, मतलब सॉरी फिफ्टीन, वन बाई फाइव नहीं five, fifteen, one hundred twenty five minus fifteen one hundred ten, okay. अब मैं फॉर्मूला हटा रहा हूँ, अच्छे से आप देख लो, समझ आया, वन हंड्रेड टेन आ गया। तो अब ये x plus one by x cube one hundred ten आया, x square plus one by x square twenty three आया, और x plus one by x five आया। इसी तीनों को पुट करना है और आपका आंसर आ जाएगा। पहला हम यहाँ पे पुट इरेज कर रहा हूँ, ध्यान दो, यहाँ पे पहले हम लोग क्या पुट करेंगे कि यहाँ पे जो वन हंड्रेड टेन आया यहाँ पुट करेंगे, ओके, माइनस फाइव इंटू जो है उसको, तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री आया, तो फाइव इंटू ट्वेंटी थ्री करोगे तो वन हंड्रेड फिफ्टीन आ जाएगा, और यहाँ प्लस फाइव, तो one hundred ten plus five one hundred fifteen minus one hundred fifteen equal to zero. अभी मैं करके दिखा रहा हूँ, don't worry, confuse नहीं होने का, मैं मन में कर रहा हूँ ताकि आप, आप ब्रेन में ही कर लो कैलकुलेशन, लेकिन मैं करके भी दिखा रहा हूँ। देखो यहाँ पे है, तो इसके जगह पे वन हंड्रेड टेन पुट किया, इसके जगह पे फाइव इंटू ये ट्वेंटी थ्री हो गया आपका, ठीक, और ये इसके जगह पे फाइव, तो वन हंड्रेड टेन और फाइव का फाइव प्लस में तो वन हंड्रेड फिफ्टीन और ट्वेंटी थ्री इंटू फाइव करोगे तो वन हंड्रेड फिफ्टीन आएगा, दोनों को कैंसिल करो जीरो आएगा। उम्मीद करता हूँ समझ आया हो, आया हो तो लाइक करते चलो, समझ आएगा मैथ्स है तो आपको प्रॉब्लम तो सॉल्व करना होगा, बस अभी समझो, अगर आपको मन है तो सॉल्व भी कर सकते हो कॉपी में वीडियो पॉज करके, ताकि और अच्छे से समझ आए। टाइम नहीं है तो फिर समझो सिर्फ।
आगे बहुत ही मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आया हूँ आपके लिए, क्वेश्चन नंबर फोर। देखो इसमें करना क्या है, एक्स का value one minus three minus root eight दे दिया, करा find the value of x cube minus two x square minus seven x plus five. देखो बहुत बच्चे सोच रहे हैं सिंपल तो है, रेशनलाइज करना है, वेरी नाइस, इतना तो सोच लिए आप कम से कम कि हमको एक्स को रेशनलाइज करना है, नीचे रेशनल है तो रेशनल बनाना है। लेकिन अगर रेशनलाइज भी कर लोगे तो आपका काम बनने वाला नहीं है, बट बनने वाला है या नहीं वो तो बाद में पता चलेगा, पहले रेशनलाइज कर लेते हैं। चलो first we rationalize x then we find the required result. हमको ये निकालना है, पहले तो रेशनलाइज करते हैं तब रिजल्ट निकालेंगे, ध्यान दो। तो x equal to one minus three one by three minus root eight, minus है तो ऊपर नीचे प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे, three plus root eight, three plus root eight, okay. अब देखो यहाँ पे ए माइनस बी हो गया, यहाँ ए प्लस बी हो गया, थ्री का स्क्वायर करोगे नाइन आ जाएगा और रूट एट का स्क्वायर करोगे एट ही आ जाएगा, ओके। ऊपर देखोगे थ्री प्लस रूट एट ही है और नाइन में से एट गया वन आ जाएगा, मतलब कि आपका टोटल अगर देखा जाए तो आपको x का वैल्यू क्या निकल के आया, three plus root eight, okay. चलो देखो ये x का वैल्यू निकल गया। अब मैं अगर चाहूँ तो ये मेरा इक्वेशन क्या है, x cube minus two x square minus seven x plus five, मैं डायरेक्ट इसमें पुट कर दूँ। लेकिन जरा सोचो, क्यूब निकालना पड़ेगा, फिर स्क्वायर निकालना पड़ेगा, फिर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बड़ी मुश्किल काम, मतलब होने वाला ना है। तो मैं एक लॉजिक लगाया, क्यों ना इसी को आसान कर दिया जाए। कैसे, बस समझो, लॉजिक समझो, आप खुद लॉजिक लगाने लगोगे। ध्यान दो, लॉजिक मेरा क्या है कि मेरा x equal to three plus root eight, मेरा प्रॉब्लम कहाँ पे है, मेरा प्रॉब्लम है कि ये इरेशनल है, रूट एट इरेशनल है, और जब तक इसको हटाएंगे नहीं तो क्वेश्चन आसान बनने वाला नहीं। तो मैं क्या किया, इसको स्क्वायर कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा प्लस, तो एक काम करते हैं दोनों तरफ स्क्वायर कर लेते हैं। बहुत बच्चे ऐसे सोचते हैं, लेकिन बच्चों स्क्वायर करोगे तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन जाएगा, फिर प्लस टू ए बी में ये टपक ही जाएगा। तो करना क्या है कि करना है आपको ये थ्री को उस तरफ लेके चल जाओ लेफ्ट साइड, और तब जाके स्क्वायर करो, कुछ ऐसा देख किया, ये थ्री को इधर ले आया तो एक्स माइनस थ्री हो गया है ना। अब देखो, अब मैं अगर मैं स्क्वायर किया दोनों साइड, यहाँ पे स्क्वायर किया हूँ देख सकते हो, तो यहाँ पे रूट हट गया, रूट हट के एट बन गया, तो मेरा काम आसान बना ना। अब इस स्क्वायर को सॉल्व करोगे तो a square x square, three का करोगे तो प्लस नाइन और माइनस टू ए बी, तो थ्री टू द सिक्स एक्स हो गया, और इधर क्या आ गया आपको एट। एक काम करो एट को उस साइड लेके चले जाओ, ओके। तो ये नाइन था और ये एट उधर जाएगा तो माइनस एट हो जाएगा, तो नाइन में एट गया तो यहाँ आपको वन आ जाएगा, आ गया, समझ आ रहा बात? अच्छे से देखो, समझ जरूर आएगा। अब यहाँ अच्छे से लिख लो, x square minus six x plus one लिख लिया, इरेज कर रहा हूँ, ध्यान दो। अब ये आ गया, लेकिन मुझे तो निकालना ये है और कुछ और ही निकल आया। Don't worry, जो भी आता है उसका कुछ न कुछ आगे यूज हो ही जाता है, भरोसा रखो खुद पे, ध्यान दो। अब ये है, इसको देखो हम कुछ ऐसा बना डालेंगे कि इसका यूज हम लोग कर सके। चलो देखो कैसे बनाएंगे।
और दूसरा बात एक और हम कर लेते हैं कि यहाँ पे एक मिनट मैं अच्छे समझा दे रहा हूँ, यहाँ पे x square minus six x plus one आया है ना, लेकिन क्वेश्चन में देखोगे तो यहाँ पे क्यूब है, क्या है, क्यूब है। तो हम लोग क्या करें, स्क्वायर से तो क्यूब का कुछ लेना देना है नहीं, तो हम लोग क्या करते हैं इसको भी क्यूब बनाते हैं। अब बनाए भाई कैसे क्यूब, अरे सिंपल भाई एक्स स्क्वायर है, इधर उधर एक्स से मल्टीप्लाई करो, देखो एक्स से इधर मल्टीप्लाई करो और जीरो का एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो ही बन जाएगा, तो ये तो जीरो ही है, ठीक। अब अगर इसको एक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो एक्स क्यूब हो जाएगा एक्स स्क्वायर का जगह पे, माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ओके समझ रहे हो। और यहाँ प्लस वन है तो एक्स मल्टीप्लाई होगा तो एक्स हो जाएगा इक्वल टू जीरो। समझो लेक्चर लंबा हो इससे मुझे कोई लेना देना नहीं है, मुझे सिर्फ समझ आना चाहिए आपको, ये सोच रहा हूँ मैं अभी फिलहाल, और यही मेरा पहला प्रायोरिटी है। तो ये आपको आ गया। अब देखो इसका यूज करने वाला हूँ मैं और इसका यूज करने वाला हूँ और एक इसका यूज करने वाला हूँ, डेफिनेटली ये आंसर आएगा। चलो देखते हैं कैसे, ध्यान दो। मेरा क्वेश्चन में क्या दिया है, x cube minus two x square minus seven x plus five, यही दिया है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक्स क्यूब का एक्स क्यूब रहने देंगे, लेकिन यहाँ पे जो टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे माइनस टू एक्स स्क्वायर है, इसको कुछ ऐसा करना है अपन को कि यहाँ पे माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर आ जाए, ताकि हम इस चीज को यूज कर पाए। तो क्या करेंगे, हम जानबूझ के यहाँ माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर लिख देंगे जानबूझ के। तो जानबूझ के सिक्स एक्स स्क्वायर माइनस में लिखा, लेकिन ये जानबूझ के अगर मैथ में कुछ करो तो उसके लिए कुछ और भी करना होता है कि मैथ को दुखी ना, मैथ को दुख नहीं करना है, यहाँ प्लस करना होगा फोर एक्स स्क्वायर, तभी जाके minus six x square plus four x square करोगे तो फिर वही सेम टू सेम चीज आ जाएगा। और ऐसा आपको करना होगा, आप अपने मन से कुछ करोगे तो उसके लिए भी कुछ करना होगा। कर दिया, अब ध्यान दो, यहाँ पे माइनस सेवन एक्स है लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक्स है, तो हमको एक्स बनाना होगा। तो हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पे प्लस एक्स लिख लेते हैं और माइनस एट एक्स कर लेते हैं। इससे फायदा क्या होगा कि हमको प्लस एक्स चाहिए था, मिल गया, और एक्स माइनस एट एक्स करेंगे तो माइनस सेवन एक्स आ जाएगा। मतलब जो क्वेश्चन था वही है और मेरा काम भी बन गया और कुछ टूटा फूटा भी नहीं, क्वेश्चन कुछ बदला भी नहीं, वही चीज को मैं अच्छे से लिख दिया तो वही क्वेश्चन है। ध्यान दो, ऐसा इसलिए किया क्योंकि मुझे इस चीज को यूज करना है। चलो ठीक है, अब करते हैं, इरेज करके मैं बता रहा हूँ, फिर से समझ आएगा, अंत तक देखो बस ध्यान दो। अब मैं क्या किया कि एक्स क्यूब को एक्स क्यूब लिखा, minus six x square plus x, x को इधर कर लिया, ठीक, बताऊंगा क्यों, plus four x square minus eight x plus five. ध्यान दो, अब करने का क्या कि x cube minus six x square plus x का जो वैल्यू होगा मैं ऑलरेडी यहाँ निकाल चुका हूँ, वो किसके इक्वल है, जीरो के।
मतलब कि इन सभी जगह पे आप जीरो रख दो, ये सब क्या हो गए जीरो, और इसलिए मैं इसको एक साथ लिखा ताकि मेरा कुछ ये बन जाए। ये जीरो हो गया तो बचा क्या, बचा आपका four x square minus eight x plus five, ये बचा। ओके, समझ आ रहा है बात? इसको इरेज कर लो, इक्वल टू एक ज़्यादा आ गया, समझ आ रहा है बात? तो ये मेरा बच गया, तो ये मेरा बचा हुआ है, वो तो जीरो हो गया, और मैं जानबूझ के उसको जीरो बनाया, जानबूझ के मैं इसको ऐसा बना दिया कि कुछ ये आ गया। और ऐसा आपको करना होगा, आप एक बार वीडियो पॉज करके अच्छे से समझ लो और खुद से करो, बनेगा, ध्यान दो। अब क्या है कि ये मेरा मेरे को ये मिल गया, तो अब हमको क्या करना है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, अभी भी मैं अगर एक्स का वैल्यू पुट करूँ तो थ्री प्लस एट का मुझे स्क्वायर करना पड़ जाएगा, तो अभी भी मेहनत है बहुत ज़्यादा। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे, कुछ यहाँ पे देखो, यहाँ से एक्स स्क्वायर का वैल्यू निकाल लेंगे। कैसे, माइनस सिक्स को उस साइड भेजेंगे, प्लस सिक्स, वन को भी उस साइड भेज देंगे तो माइनस वन, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू क्या हो जाएगा, सिक्स एक्स माइनस वन। देखो एक्स स्क्वायर का वैल्यू यहाँ क्या लिख दिया, सिक्स एक्स माइनस वन, देख सकते हो मैं ऊपर से एक्स स्क्वायर की जगह पे सिक्स एक्स माइनस वन लिख दिया, लिख दिया। और यहाँ पे जो था वही रहने देना, माइनस एट एक्स, और ये प्लस फाइव है, प्लस फाइव ही रहने देना है। समझो बात को, मैं समझा रहा हूँ, समझना होगा आपको। फोर सिक्स या ट्वेंटी फोर एक्स हो गया और माइनस फोर हो गया ऊपर, फिर माइनस एट एक्स है प्लस फाइव हो गया। ध्यान दो, twenty four x minus eight x, ये सिक्सटीन एक्स हो गया, प्लस फाइव माइनस फोर, ये प्लस वन हो गया। समझ आ रहा है बात? बिल्कुल आ रहा होगा। देखो अब ये x है, सिक्सटीन क्या है, x। अब देखो इजी हो गया कि नहीं, मुझे सिर्फ सिक्सटीन एक्स प्लस वन निकालना है, कितना इजी हो गया है ना। इरेज कर रहा हूँ, तो सिक्सटीन एक्स, एक्स के जगह पे यहाँ पे थ्री प्लस रूट एट, ये कहाँ से आया थ्री प्लस रूट एट, तो ऑलरेडी आप एक्स का वैल्यू निकाल चुके हो थ्री प्लस रूट एट, उसी को पुट कर देना यहाँ पे, कर दिया प्लस वन। अब देखो सिक्सटीन थ्री था फोर्टी एट और सिक्सटीन रूट एट, ओके क्या हो गया सिक्सटीन रूट एट, और यहाँ पे आप देखोगे कि रूट एट के जगह पे हम यहाँ रूट टू लिख दिया। अब बहुत बच्चे सोच रहे हैं सर गलत कर दिए, नहीं देखो रूट एट को तोड़ोगे तो टू रूट टू आएगा, ठीक, तो टू बाहर आ गया तो सिक्सटीन टू या थर्टी टू और रूट टू, तो यही आपका आंसर हो गया। देखो टाइम लगा ये क्वेश्चन में काफ़ी ज़्यादा, लेकिन मेरा पहला प्रायोरिटी में क्या बोला, आपको समझ आना चाहिए। आप बुक खोल लो, कोई भी बुक खोलो, आपको ये क्वेश्चन आर एस वाले मिल जाएंगे, और कोशिश करो कि बुक से समझ आ रहा है क्या, बिल्कुल नहीं आएगा, इसका गारंटी मैं दे रहा हूँ। अगर समझ आएगा तब आप मुझे कमेंट करना, मैं यहाँ अपने लैंग्वेज से सॉल्व कर पाया हूँ और समझाया भी हूँ। तो अगर आपको समझ आया हो then thanks for watching, okay, and if you have any doubts और query then please ask ask us in this email, I will reply it soon, it's my promise. ध्यान दो, और उसके बाद कमेंट कर सकते हो कमेंट बॉक्स में। Okay, have a great day. अपना पढ़ाई जारी रखो, आर एस वाल पूरा सॉल्व करते चलो, कोई दिक्कत आए तो मेरा प्लेलिस्ट विजिट करो, मिल जाएगा सॉल्यूशन पूरा।